इस मूवी का नाम है The Basketball Diaries तो कहानी की शुरू में हम एक लड़के को देखती हैं जिसका नाम जिम था उसको ख्लास में टीचर बहुत ही पुरी तरह से मार रहे होते हैं जिम जो के एक शिरार्ती लड़का था वो पने टीचर से कहता है क्या आपको तो मारना भी नहीं आता अभी तो मैंने इंजोई करना शुरू किया था जिस बात पर उसके टीचर को गुसा जाता है वो कहते हैं अगर तुम चाहो तो इसे हम कल भी शुरू कर सकते हैं इतने में एक लास भी खतम हो गई थी जिम अब अपने तेनों दोस्तों के साथ कलास से बाहर आता है इसके दोस्त इसकी तरह ही बहुत शरार्ती थी ये चारों सिग्रिट पिया करते थी हलाकि उमर में बहुत चोटे थी ये बहुत शरारते करते और कोई भी काम करने से पहले सूचा तक नहीं करते थी कि आखिर वो कर क्या रही हैं ये काम गलत है या सही यहां तक कि ये टीशू पर थिनल को डाल कर स्मेल सूंगा करते थी इनका माना ये था कि उसे निशा होता है पर जिम के अंदर एक खास बात थी वो बास्केटबॉल बहुत अच्छे तरीके से खेला करता था एक दिन इनका मैच होता है जिसमें जिम बास्केटबॉल मैच बहुत शानदार तरीके से खेलता है और जीत पिचाता है मगर मैच के दोरान जिम का दूसरा दोस्बूर लोकर रूम में जाकर दूसरी टीम के खिलारियों की घड़िया उनका कीमती समान और पैसे तक चोरी कर लेता है जब जीम मैच को जितने के बाद दोस्बू के साथ बाहir आता है तो यही पर उनके सामने दूसरी टीम के खिलाड़ी ख़रे थी जो ये कह रहे थी कि तुमने हमारा जो टीम की समान चोरी किया है वो हमें वापिस कर दो पर जीम और उसके दोस्त इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं थी इसलिए ये टीम के साथ लगना शुरू हो जाती है दोनों ये दूसरे को मार रहे थी जिसके बाद हम देखते हैं जीम हॉस्पिटल में अपने एक दोस्ते मिलने चाता है जिसको ग्रट कैंसर था जीम का ये दोस्त जब 6 साल का था जब से इनकी बहुत अच्छी दोस्ती थी मगर उसे ये बिल्कुए पी अच्छा नहीं लगता इसलिए जीम उसे वापी से हॉस्पिटल छोड़ कर अपने घर आ चाता है जीम ज़्यदादर अपना वा स्कूल के तीन दोस्तों के साथ रहकर गुसारा करता था उसके पास बास्केटबॉल के साथ साथ एक और महारत थी वो थी उसकी राइटिंग जब भी जीम के दिमाग में कोई ख्याल आता कोई पोयां दो वो से अपनी डायरी में निकलिया करता था उदर जीम का दोस्त जो हास्पिटल में बेमार था वो भी कुछ दिन बाद मर जाता है जीम जब उसे देखने चाता है जिसकी हालत बहुत बुरी थी वो अपनी दिमारी से धांचे में बदल गया था जीम उसकी ऐसी हालते कर बहुत रोता है उसकी मौत के बात इसे कुछ समझ नहीं आता कि वो अब अपने जिन्दगे में क्या करे जीम अपने स्कूल के दोस्तों के साथ जब फिल्म देखकर आ रहा था तो भी वो बहुत दुखी था वो बस अपने दोस्तों के मौत के बारे में ही सोच रहा था इसलिए वो अपने दोस्तों को छोड़कर एक पेस्मेंट में जाता है जहाँ पर कुछ लोग बैटे हिरोईन का नशा कर रहे थे जिम वहाँ पर पहले बार उनसे इंजेक्शन लेकर खुद को लगा लेता है और उसे लगाने के बाद तो जिम का जैसे दुख दर्द सब कुछ खतम हो गया था वो एक अलगी दुनिया में पहुँच गया था और जब यह अपने घर आता है इसकी मॉम इसकी ऐसी हाल देखकर बहुत सदा परिशान होती है जिम अपनी मॉम से कहता है कि मॉम मुझे छोड़ दें आप कुछ नहीं जानती अब आहिस्ता आहिस्ता जिम और उसके दोस्तों ने इस नशे को करना शुरू कर दिया था यहां से शुरू हुई थी जिम की बर्बादी पहले तो यह हफ़ते में एक दफाई करती थी फिर दो दिन और फिर आहिस्ता आहिस्ता इन्हें ऐसा लगने लगा कि इन्हें हर वक्त वो नशा चाहिए मगर इस नशे के लिए बहुत सारे पैसे चाहिए थी इसलिए रात को जब एक बुड़ी औरत अपने घर चा रही थी तो यह उसका फर्स चोरी कर लेते हैं यहां तक यह जिम का एक दोस्त उस बुड़ी औरत को बौट मारता है अगले दिन स्कूल में जब यह लोग चर्च में जाते हैं तो वहाँ पर फादर इने अंदर आने का कहते हैं जिम जाने से मना कर देता है और कहता है कि आज में चर्च में नहीं आँगा और फादर की कहने पर उच चला जाता है और जिम को खनफेस रूम में बिठाया गया था दरा सहली कैसा कम रहा था जहाँ पर एक इनसान फादर के सामने दिल की बात कहा करते थी जो फादर और उस इनसान के दर्मियान में ही राह करती थी यहाँ पर जिम फादर को सब पताना चाहता था अपने बुरे काम, अपने नशे के बारे में मगर कुछ पी नहीं बढाता वो रोज ये सोचता बस आज हो नशा करेगा जो आकरी बार होगा पर वो दिन को भी आया ही नहीं कि जिम ने नशे को छोड़ा हो नशा बुस की आदत बन चुकी थी क्योंकि किसी पर चीज़ की आदत छोड़ना इनसान के लिए बहुत मुश्किल है एक दिन जिम स्कूल के बातरों में नशा कर रहा था जहां पर इसके मैच का कोट इसे देख लेता है जिम नशे वे था कोट उसका फाइदा उठाने के कुशिश करता है और उसे पैसे भी देता है पर जिम को जब दोड़ा सा होश आया था तो वो उसे मार कर वहां से भगा दे अब जब मैच शुरू होता है तो जिम और उसका दोस जिसमें नशे की गुलिया ले थी ये दोनों होश में नहीं थी ये बहुत ही बुरी तरह से मैच को हार जाते हैं जब स्कूल के फादर को ये बात पता चलती है कि ये सबी नशा करते हैं तो वह वहाँ पर पुलिस को ल जिम और उसके बागी दोस्तों को स्कूल से निकाल दिया गया था जिम जब अपनी घर जाता है तो उसकी माम उससे पोश्ती है कि तुम्हें स्कूल से क्यों निकाला गया जिस पर वो कहता है कि हमारी कोई गलती नहीं है हमने कोई नशा नहीं किया हमें साज़िश करके घर को छोड़ देता है उसकी माम उसकी ट्रॉफिक को भी घर से बाहर फैंग देती हैं जो उसने मैच में जीती थी जिम अपनी माम से ये कहकर चला जाता है कि अब वो कभी वापिस अपने घर नहीं आएगा उसकी माम कहती है कि ऐसा मत कहो जिम सुधर जाओ क्योंकि वो उससे बहुत प्यार करती थी वो नहीं चाहती थी कि जीम अपने जिन्दकी बरबाद करे अब जीम उस ट्रॉफिक को उठाता है और कुड़े के डबे में डाल देता है जीम जिब अपने दोस्तों के पास जाता है तो उसे और उसके दोस्तों को अपने शिक की जरूरत थी पर उन अब मिकी था, उसको गन मिलती है, जो कि नकली थी, पर फिर भी ये उसे अपने पास रख लेता है, जिम का जो दूसरा दोस्ता, वो पूरे नशे में था, उसे समझ नहीं आ रहा था, कि वो क्या कर रहा है, अब ये वहाँ पर भी पुलिस आ जाती है, जिम और मिकी अपने दो पूल के बच्चे जो कि अब मैच में आगे जाने के लिए सेलेक्ट हो पे थी, उन्होंने अपने मॉम डैट के सर को फकर से बुलन कर दिया था, जिब जिम और मिकी इस खबर को देखते हैं, तो उद्धास हो जाते हैं, क्योंकि ये कभी इनका भी खौब हुआ करता था, जिम वहाँ पर एक आदमी आता है, जो जिम को बहुत मार रहा था, क्योंकि जिम ने उसकी दोस्त को नशा दिया था, जिससे उसकी मौत होने वाली थी, जिम उस आदमी से कहता है कि इसमें मेरी क्या गलती थी, तुम्हारी दोस्त ने उस नशे को हज़न नहीं किया, और वो आद उसे मार कर बर्व के ओपर गिरा गया था, तब यहाँ पर एक ओर आदमी आता है, जिसका नाम रेगी था, जिम जब नशा नहीं करता था, तो रेगी इसके साथ बास्केटबॉल प्रेक्टिस किया करता था, उसे ये बात पता थी, कि जिम एक बहुत अच्छा प्लेयर है, मैं ऐसे तुम्हारी जिंदगी पर बात कर दें नहीं दे सकता, वो उसी के सामने, उसकी नशे की दवाई को पानी में फ्लेश कर दीता है, जिम को उस पर गुसा आ रहा था, वो अपनी कंट्रोल से बाहर हो जाता है, और रेगी से कहता है, अब तुम मुझे इसके पैसे दो हो रहा था, जिब सुबा होती है, तो रेगी उसे कहता है, कि मैं अपने काम पर जा रहा हूं, तुम यहीं पर रहना, रेगी के जाने के बाद जिम खुद पर कंट्रोल करने की कोशिश करता है, पर नहीं कर पाता, उसे एक बार फिर पूरी दुनिया घूमती नजर आ रही जिम पर फैसे दूने लगता है, पर उसे नहीं मिलते, इसलिए वो अब यहां से एक लड़की के पास चाता है, चो पहले कभी इसकी दोस्त दुआ करती थी, यह लड़की भी नशा करती थी, जिम अब उसे पैसे मांगता है, पर वो नहीं देती, क्योंकि एक बार इसने भी जिम से पैसे मांगी थी, पर जिम ने देने से मना कर दिया था, जिम उसकी बहुत मिनते करता है, इसलिए वो लड़की अब पैक से पैसे निकाल कर जमीन पर फैक लेती है, और चली जाती है, जिम को उसकी इस हरकत पर बहुत गुसाता है, वो कहता है, मैं जानता हूँ, बुरी आत्मी के साथ गलत काम करके पैसे लेता है जिसकी बात ही अपने दोस्त मिकी के पास जाता है और ये दोनों मिलतर एक आत्मी के पास जाकर उससे नशा खरीते हैं मगर जब ये उसे टेस्ट करते हैं तो वो नशा नकली था ये दोनों भाग कर उस आत्मी के पीछे जाते हैं जो भागता भागता एक बिल्टिंग के छट पर आ गया था मिकी जब उसे पकड़ने की कोशिश करता है तो उस आत्मी का पाउँ स्लीप हो जाता है जिससे वो नीचे गिल कर मर गया था जिब जब वहाँ पर पहुँशता है तो मिकी से कहता है कि तुमने क्या कर दिया अब हमें कोई नहीं बचा सकता तुमने उसे मार दिया और जब मिकी नीचे जाकर चेट करता है तो कुछ गैन के लोग आकर उसे पकड़ लेते हैं और बहुत मारते हैं पुलिस ने भी उसे पकड़ लिया था इतना सब फूरी के बाद भी जिम को समझ नहीं आई थी वो तो बारा से अपनी माम के पास जाता है और कहता है कि पुलिस माम मुझे पैसे दे दो मैं आपका बेटा हूँ मेरे साथ ऐसा मत करो पर उसकी माम उसे पैसे नहीं देती क्योंकि वो जानती थी कि अगर उनने उसे पैसे दी तो वो नशा करेगा और अब उसकी माम ऐसा नहीं चाती थी तो इसलिए वो पुलिस को फोन करती है क्योंकि वो ये सोच रही थी कि शायद जिम जेल में रहे तो नशी की आदब को वो जोड़तेगा जिम को पुलिस वहाँ पर आकर पकड़ कर ले जाती है वो अपनी माम से यही कह रहा था प्लीस माम मुझे बच्चा ले मैं सुतर चाउंबा पर उसकी माम उसकी एक नहीं सुनती जिम ने जितने भी गुना किये थी उसे छे महीने की सलसा दी जाती है इन छे महीनों में वो अपनी डायरी जो लिखता था उसे भी पूरा कर लेता है और जिब छे महीने बाद वो जेल से बाहर आया तो हम उसे एक स्टेज के बाहर देखते हैं दरासरी यहाँ पर उसने अपनी पोईटरी शायरी को पढ़ना था जो उसने अपनी डायरी में लिखी थी तब ही वहाँ पर उसका दोस्त आता है जिसको पुलिस दे सबसे पहले पकड़ा था वो कहता है जिम मेरे बास इंग बहुत अच्छा नशा है पर जिम कहता है नहीं मैंने ये सब को छोड़ दिया है मैं वापिस से उस दुनिया में नहीं जाना चाता और मेरे दोस्त अपना खियाल रखना इतना कहेकर वो स्टेज पर आचाता है जहाँ पर वो सब को अपनी शायरी सुनाता है जो सब को बहुत अच्छी रगती है सब तालिया बचा रहे थे आखर में हमें बताया जाता है कि जिम ने 17 साल के उमर में अपनी डायरी को पूरा किया जिसका नाम था दो बास्केट बॉल डायरी जो इस मूवी का नाम भी है जो कि बहुत जादा मशूर हुई थी और 22 साल तक जिम कैरॉल के दो नौवल्स भी पब्लिश्ट हुए ये सोचने कि इसका असर आपके माबाप के जिन्दी की पर भी पड़ता है अगर जिम की मौम उस दिन पुलिस को ना बुलाती तो जिम कभी भी नशे को ना चोड़ता और शाय को साल बाद मर चादा तो हर बुरी आदस से दूर रहे इसी मेसेश के साथ ये कहानी यहीं पर खत मुझाती है